एक दिन की बात है, एक अमीर आदमी था। वो बड़ा पैसे वाला, उसके पास लाखों करोड़ों रुपए थे। तो एक दिन क्या हुआ, उसके आंखों में जलन होने लगी। तो अब जब जलन होने लगी तो फिर वो गया डॉक्टर के पास और डॉक्टर से कहा, डॉक्टर साहब मेरी आंखों में ना जलन हो रही है, ज़रा चेक तो करना। अब वो डॉक्टर चेक करा, उसको बीमारी वो समझ नहीं आई। अब वो मन में सोच रहा है, इसको कुछ थोड़ा सा समझ में आया था कि बीमारी कौन सी है, पर एग्जैक्ट उसको समझ नहीं आई। अब वो सोच रहा है कि इनके आंखों में एलर्जी हो चुकी है, अब ये हरे रंग के अलावा कुछ और नहीं देख सकते। अब वो सोच रहा है फिर बताऊँ या ना बताऊँ। तो फिर अब उस अमीर आदमी को वो बता देता है। वो कहता है, सर आपके आंखों में एलर्जी हो चुकी है, आप हरे रंग के अलावा कोई और रंग नहीं देख सकते। अगर आप देखेंगे तो आपकी जो बीमारी है वो और बढ़ जाएंगी। तो वैसा उसने कहा। तो अब ये था पैसे वाला, तो बोला ठीक है। अब वहाँ से वो चला जाता है, घर पे आता है। अब उसके जो पहचान वाले, उसके हाथ के नीचे जो काम करने वाले होते हैं, उनको कहता है कि जाओ उस जगह को हरी कर दो जहाँ पे मैं जाता हूँ, जहाँ मैं उठता हूँ, बैठता हूँ, घूमता हूँ, फिरता हूँ, उन सारी चीज़ों को हरी कर दो, एक भी चीज़ वहाँ पे दूसरे रंग की नहीं होनी चाहिए। तो अब ये लोग जाते हैं, सारी चीज़ों को हरा कर देते हैं। अब वहाँ से एक इंटेलिजेंट आदमी जा रहा होता है। अब वो काम करने वाले वर्कर्स को देखता है और देख रहा है कि सारी चीज़ें हरी हो रही है, बहुत खर्चा आता है उसको, सारी चीज़ें हरी हो रही है। तो अब ये उससे जाके पूछता है, ये इंटेलिजेंट जो होता है होशियार, ये पूछता है जाके कि ये क्या कर रहे हो तुम लोग, सारी चीज़ें हरी क्यों कर रहे हो? तो वो लोग कहते हैं हमारे जो मालक है उनको एक एलर्जी हो चुकी है, वो हरे रंग के अलावा कोई और रंग अगर देखेंगे तो उनको परेशानी होगी, उनकी जो बीमारी है वो बढ़ जाएंगी। तो अब ऐसा इनका कहना था। तो सोचा तो बहुत आसान बीमारी है, इतना हरा रंग करने की ज़रूरत नहीं है। वो बोलता है पता दो अपने साहब का, सर का, मैं मिल के आता हूँ उनसे थोड़ा। तो अब ये जाता है उस अमीर आदमी के पास और कहता है, सर ये सारी चीज़ें आप हरी किस लिए कर रहे हो, जबकि ये इतनी आसान है कि आपको बिना खर्चा किए आप सारी चीज़ें हरी देख सकते हैं। अब अमीर आदमी बोला, ये कैसा हो सकता है?
तो अब वो जो इंटेलिजेंट इंसान था उसने कहा, सर आप एक ऐसा क्यों नहीं करते, आप एक हरा चश्मा क्यों नहीं ले लेते? तो जब ये हरा चश्मा नाम ही लेना था तो उसके दिमाग में क्लिक हुआ, अरे हाँ यार, हरा चश्मा लूँगा तो जहाँ जाऊँगा वो चीज़ हरी दिखेंगी। तो अब ये हरा चश्मा मंगाता है और सारी चीज़ें उसको हरी हरी दिखने लगती है। ये बड़ा खुश हो जाता है और कहता है, thanks sir, आपने मेरी मदद की, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं इतना खर्चा कर रहा था। बोलता है, सर ये बात ठीक है, ये सब ठीक है, आप इतने बड़े आदमी हो, आपने ये सोचना चाहिए था कि सारी चीज़ें हरी करने के बजाय हरा चश्मा पहन ले तो सारी चीज़ें हरी हो जाएंगी। तो इस कहानी से ये सीखना है कि हमें भी हर काम को, हर परेशानी को सॉल्व करते हुए आउट ऑफ the box सोचना है। समझ में नहीं आया? मैंने कहा हम जब भी कुछ चीज़ सोचते हैं, करते हैं, तो हमें कुछ अलग तरीके से सोचने की आदत डालनी होगी, तभी हम भी हर मुश्किल काम को आसान कर सकते हैं। धन्यवाद।